इस वीडियो में हम देखे कैसे आप अपने Samsung Mobile में side key से flashlight को on और off कर सकते हैं बहुत ही आसानी से तो यहां पर तो आपको flashlight का option मिलता ही है लेकिन इसको आप कैसे side key से on या off कर सकते हैं तो आपको यहां से settings में आ जाना है और फिर नीचे स्क्रॉल करना Advanced features में आ जाना है यहां आपको side key का option में आना है यहां देख सकते कि double press का option on है आपको भी on कर लेना है और यहां से इसमें आपको open app का option से लेक्ट कर लेना है इसमें torch app को जो है select किया हुआ है तो आप यहां से जो है torch app को select कर सकते हैं तो यहां से अब देख सकते हैं कि side की को अगर आप यहां पर बात करें double press करते हैं तो torch जो है वो अन हो जाएगी इस तरीके से देख सकते हैं कि और अगर आप इसको फिस से इस तरीके से double press करते हैं तो यह off भी हो जाएगी ठीक है चाहे जो है आपके phone की screen इस तरीके से off हो तो भी यह देख सकते हैं कि जैसे हमने इसको double press किया तो यह torch on होगे और फिस से double press किया तो torch off होगे तो इस तरीके से आप easily जो है अपने Samsung mobile में जो है side key से torch को on और off कर सकते हैं